जय माता दी। स्वागत है आप लोगों का Vyanjan Vatika Rasoi में। आज मैं आप लोगों के लिए नवरात्रि स्पेशल में लेकर आई हूँ फलहारी मसाला dosa नारियल की चटनी के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डोसे का बैटर बनाएंगे। डोसे का बैटर बनाने के लिए चाहिए मुरैया या भगर एक कप, साबूदाना दो बड़े चम्मच। अब हम सबसे पहले भगर वॉश कर लेंगे और इसी में साबूदाना डालकर और एक ग्लास पानी डालकर इसे गलने के लिए रख देंगे चार पाँच घंटे। अब हम तैयार करेंगे डोसे का मसाला। डोसे का मसाला बनाने के लिए चाहिए घी एक बड़ा चम्मच, उबले हुए आलू चार पाँच, भुनी हुई मूंगफली आधा कप, फलहारी नमक स्वाद अनुसार। मसाला फ्राई करने के लिए चाहिए कड़ी पत्ता थोड़ा सा, हरी मिर्च दो बारीक कटी हुई, जीरा आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच और धनिया। अब हमने चार पाँच घंटे पहले भिगो कर रख दिया था, इसलिए अब हम इसको पानी निकाल लेंगे साबूदाना और मुरैया का। ये देखिए पूरा पानी निकाल दीजिए। अब इसे मिक्सर के जार में डालकर पीस लेंगे, बारीक पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। इसमें आप आधा ग्लास पानी डालकर अच्छे से बारीक पेस्ट तैयार कर लीजिए। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, आधा चम्मच। अब इसे अच्छे से घोलकर रख देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए। तब तक हम आलू का मसाला तैयार करते हैं। गैस ऑन करेंगे, एक पैन रखेंगे और उसमें घी डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे। इन सभी को अच्छे से भून लेंगे और फिर करी पत्ता डाल देंगे। अब इसमें भुनी हुई मूंगफली और उबले हुए आलू मिक्स कर देंगे। अब इसमें नमक, फलाहारी नमक डालना है और लाल मिर्च पाउडर। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें क्योंकि हमने बैटर में भी डाला था डोसे के। अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा डोसे का मसाला तैयार हो गया। अब डोसे का कवर बनाएंगे। ये देखिए आधा घंटा हो चुका है, हमारा बैटर कितना स्मूथ तैयार हुआ है। अब गैस ऑन करेंगे और उसमें डोसे का नॉन स्टिक पैन रखेंगे। अब इसमें थोड़ा सा घी लगा लेंगे और उसके ऊपर डोसे का पेस्ट डालेंगे।
तवा बहुत तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए, एकदम धीमी आंच पर ही आपको तवा रखकर तुरंत ही आपको तो घी डालकर और डोसे का बैटर डाल देना है, नहीं तो अच्छे से आपका dosa नहीं बन पाएगा। ये देखिए, अच्छे से फैला दीजिए और जब थोड़ा सिक जाता है तब उसमें घी लगा दीजिए। अब इसे आराम से पलट दीजिए। ये देखिए कितना बढ़िया dosa तैयार हुआ है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा बटर लगा दीजिए और अब ये दोनों तरफ सिक चुका है अच्छे से। अब इसमें हम आलू का मसाला डाल देंगे और इसको फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया falahari डोसा तैयार हुआ है। अब दोबारा सेम प्रोसेस करेंगे। जब भी आप दोबारा dosa बनाएंगे तो तवा तेज़ गर्म हो जाता है, इसलिए इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडे पानी से इसको पोंछ लेंगे। उसके बाद बटर डालेंगे, फिर डोसे का पेस्ट डालेंगे और फैला देंगे। जब थोड़ा सिक जाता है तब उसमें घी लगा दीजिए और धीमी आंच पर ही सेकिए डोसे को। अब इसे पलट दीजिए और इसमें भी थोड़ा सा घी लगा दीजिए। इसी तरह से हम सारे डोसे तैयार कर लेंगे। ये देखिए, ये भी हमारा बनके तैयार हो गया है, dosa रेडी हो चुका है। बाकी के सारे डोसे भी हम इसी तरह से बना लेंगे। अब हम बनाएंगे नारियल की चटनी। नारियल की चटनी बनाने के लिए चाहिए कसा हुआ नारियल आधा कप, ताज़ा दही आधा कप, मूंगफली दाना दो बड़े चम्मच और हरी धनिया, हरी मिर्च दो लेंगे, थोड़ा सा अदरक एक इंच का टुकड़ा, जीरा आधा चम्मच और फलहारी नमक। अब हम इन सभी चीज़ों को मिक्सर जार में डाल देंगे। मूंगफली दाना, कसा हुआ नारियल, दही डाल देंगे, हरा धनिया, जीरा, अदरक, हरी मिर्च, थोड़ा सा नमक और इसे बारीक पीस लेंगे। चटनी को हम बारीक पीस कर तैयार कर लेंगे। अब चटनी में तड़का लगाएँगे। गैस ऑन करेंगे, एक पैन रखेंगे और उसमें आधा चम्मच मूंगफली का तेल या घी, जिससे आप पसंद करते हो उसे डाल दीजिए और जीरा डाल दीजिए थोड़ा सा, करी पत्ता डाल देंगे और जो चटनी हमने पीसी थी उसे डाल देंगे। ये देखिए कितनी स्वादिष्ट चटनी हमारी तैयार हो गई है। फलहारी मसाला डोसा और नारियल की चटनी बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।